Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का Origin Coaching के इस चैनल पर स्वागत है। और आज हम पढ़ेंगे क्लास 11th का physics HINDI MEDIUM में। ये आप लोग को पता है कि आप लोग हमारा क्लास LIVE CLASS में क्लास 11th का HINDI MEDIUM देख रहे हैं, लेकिन हमारा जो प्रीवियस सीरीज चल रहा है 11th का HINDI MEDIUM के लिए जो हम रिकॉर्डेड क्लास आपको दे रहे हैं, उस सीरीज़ में हम प्रत्यास्थता में पहुँचे हैं और बीच में एग्ज़ाम वगैरह आया तो उसके कारण हमने ये वाला क्लास को मतलब, थोड़ा डिले कर दिया था। LIVE CLASS तो रेगुलर चल रहा है, आप सबको पता होगा। LIVE CLASS में हम इवनिंग में 7 पी एम में 11th क्लास का physics और CHEMISTRY दोनों अल्टरनेट डेज में आपको प्रोवाइड कराते हैं। और ये क्लास अभी हमारा स्टार्टिंग से स्टार्ट हुआ है। और आप जो अभी क्लास वीडियो जो देख रहे हैं वो हमारा रिकॉर्डेड का एक अलग सेशन है, जिसमें जो स्टूडेंट्स LIVE CLASS में नहीं आते, आगे एडवांस में पढ़ चुके हैं, उनके लिए क्लास है। तो यहाँ पर हम आपको प्रत्यास्थता का जो चैप्टर पढ़ा रहे थे, ये इसका थर्ड नंबर का पार्ट है। दो पार्ट में आपने देखा कि मैंने प्रत्यास्थता का कंप्लीट कॉन्सेप्ट क्लियर किया। बहुत छोटा सा चैप्टर है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आज का लास्ट क्लास है। आज के लास्ट में कुछ टॉपिक इसके थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट के बचे हुए हैं, वो आज हम कंप्लीट करेंगे। इस क्लास के बाद प्रत्यास्थता का ये थ्योरेटिकल पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, फिर न्यूमेरिकल्स आपको अलग से क्लास में प्रोवाइड करेंगे। ओके, चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दूं कि अनअकैडमी में निपुण बैच करके आपको HINDI MEDIUM के स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली NEET 2022 के प्रिपरेशन के लिए कोर्स लाया है। और इस कोर्स में आपको HINDI MEDIUM में पढ़ाया जाएगा। ये को क्लास ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो गया है, बस दो रोज हुए हैं। और यहाँ पर आप ध्यान देना कि यह class pure HINDI MEDIUM batch यहाँ पर लिखा है, देखिए HINDI MEDIUM के स्टूडेंट्स के लिए ही बनाया गया है। आप सबको पता है कि HINDI MEDIUM स्टूडेंट्स के लिए IIT-JEE-NEET के क्लासेस की बहुत कमी है, लेकिन अनअकैडमी ने आपके लिए स्पेशली HINDI MEDIUM का क्लास शेड्यूल किया है। इस बैच में आपको कंप्लीट NEET के सिलेबस को 100% कराया जाएगा, 11th क्लास का भी, 12th क्लास का भी। इसमें आपको कंप्लीट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे, जिस तरह के क्वेश्चन के आने के पैटर्न हैं वो आपको समझाया जाएगा। इस बैच में मैं आपको physics पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको physics पढ़ा रहा हूँ, राम अवतार सर आपको बायो पढ़ाएंगे और गौरव केजरीवाल सर आपको CHEMISTRY पढ़ाएंगे। अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स हैं ये, और आप लोग को बहुत अच्छा गाइडलाइन यहाँ से मिलेगा। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि जितने भी स्टूडेंट्स, जितने भी स्टूडेंट्स NEET का प्रिपरेशन कर रहे हैं और बेसिकली HINDI MEDIUM के स्टूडेंट हैं, उनको ये बैच ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए, निपुण 2022। ओके, तो इस क्लास में कंप्लीट आपको हम NEET की तैयारी कराएंगे।
डाउट क्लियरिंग सेशन होगा, जैसे अनअकैडमी के बाकी फीचर्स आपको पता है, सारे चीज़ आपको इसमें प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो आप इसको ज्वाइन करिए और आप अपने NEET 2022 में सिलेक्शन को श्योर करिए। ओके, तो ये इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देना था। चूँकि HINDI MEDIUM के स्टूडेंट्स के लिए मुझे मालूम है कि बहुत प्रॉब्लम है और ये स्पेशली इसीलिए HINDI MEDIUM को डिज़ाइन किया गया है। मैं आपको वहाँ पर physics पढ़ाता हूँ, ये सब आपको पता है, ठीक है। चलिए तो हम अपना आज का क्लास स्टार्ट करते हैं और इसके इन्फॉर्मेशन, इसके ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के, अ, डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहाँ पर आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक में जाके आप इसकी कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। Okay, okay, thank you. Now we start our topic elasticity, प्रत्यास्थता। प्रत्यास्थता, इलास्टिसिटी। देखो, प्रत्यास्थता का जो पहले का पोर्शन मैंने आपको पढ़ाया, वहां पर आपने देखा कि प्रत्यास्थता के पूरे प्रकार, यंग प्रत्यास्थता गुणांक, आयतन प्रत्यास्थता गुणांक, दृढ़ता गुणांक, पॉइसन रेशियो, सब आपको बताया। मैंने प्रीवियस क्लास में आपसे डिस्कस किया था कि कुछ टॉपिक जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जिसमें सबसे पहले मैं आज आपको पढ़ा दूं स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ, मतलब प्रतिबल विकृति ग्राफ। ये ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन प्रायः कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए मैं स्पेशली आज के क्लास में यही सब टॉपिक कवर करूंगा जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आज हम पढ़ते हैं प्रतिबल विकृति ग्राफ। प्रतिबल विकृति ग्राफ, इंग्लिश में बोलते हैं अपन स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ। इस ग्राफ में आप देखो, इस ग्राफ में जो हम पढ़ने वाले हैं, मैं पहले सबसे पहले आपको ग्राफ बता दूं, फिर मैं उसको एक्सप्लेन करूंगा। दो अक्ष बना लें अपन ग्राफ के लिए। इस ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, NEET में पूछे गए हैं, तो यह ध्यान रखना कि इसमें क्या-क्या पूछा जाता है। इस तरह से ग्राफ को देखो, यहाँ पर एक्स अक्ष में प्रदर्शित किया गया है विकृति को हमने विकृति को एक्स अक्ष में प्रदर्शित किया है और प्रतिबल को हमने प्रदर्शित किया है वाई अक्ष में। बेसिकली इस ग्राफ में आपको पढ़ना क्या है कि प्रतिबल का विकृति के साथ में किस तरह का रिलेशन होता है। कि हुक ने बताया था, अकॉर्डिंग टू हुक हम जानते हैं कि प्रतिबल हमेशा विकृति के समानुपाती होता है। प्रत्यास्थता की सीमा में प्रतिबल विकृति के समानुपाती होता है। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि यह प्रत्यास्थता की सीमा में होता है। प्रत्यास्थता के सीमा के बाद किसी भी पदार्थ के प्रत्यास्थता का जो नेचर है, प्रत्यास्थता का जो गुण है, वो बदल जाता है और एक कंडीशन के बाद प्रत्यास्थता की सीमा पार करने के बाद वो प्रत्यास्थता के नेचर से बाहर हो जाता है और ज़्यादा बल लगाएं तो वो टूट जाता है। तो यहाँ पर जो ग्राफ प्रदर्शित किया गया है, इस ग्राफ में आप स्पेशली देखना कि यहाँ से यहाँ तक, इस पॉइंट का नाम मैं यदि ए दे दूँ तो यहाँ पर एक सीधी रेखा आप देख रहे हो। और सीधी रेखा का मतलब होता है यदि ग्राफ में कोई भी रेखा एक्स और वाई अक्ष के साथ समान कोण बनाते हुए सीधी खींची गई है, इसका मतलब क्या होता है, ये शो करता है कि यहाँ पर प्रतिबल, यहाँ पर जो प्रतिबल है वह समानुपाती है किसके, विकृति के, तभी ये सीधी रेखा है। तो ये जो ग्राफ आपको दिखाया गया है, मतलब पहले नंबर के ग्राफ में जो हम ओ ए दिखाए हैं, यह क्या है, प्रत्यास्थता के गुण को प्रदर्शित करता है। मतलब ओ से लेके ए तक यह हुक के नियम का पालन करता है। ठीक है, यह हुक्स लॉ का, हुक के नियम का पालन करता है। ये बात ध्यान रखना। एग्जाम में इसमें क्वेश्चन कैसे आता होगा, एग्जाम में ये ग्राफ दे देता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम है ना, बोर्ड एग्जाम के लिए उतना, मतलब स्कूल एग्जाम के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कह सकते हो। मैं कंप्लीटली आज के टॉपिक को पूरा का पूरा कॉम्पिटिटिव एग्जाम पर फोकस आज का लेक्चर है मेरा। <clears throat> तो यहाँ पर देखो, ओ से लेके ए तक का जो ग्राफ है वो प्रत्यास्थता की सीमा में है और प्रत्यास्थता की सीमा के अंदर हुक के नियम से प्रतिबल विकृति के समानुपाती होता है। कैसे पता चला हमको, क्योंकि यहाँ पर वह बहुत ही आ, क्या है, सीधी रेखा में है। इसके बाद यहाँ पर छोटा सा आप कर्व देख रहे हो, देखो ऐसा घुमावदार कर्व देख रहे हो ए से बी। तो ए से बी क्या है, वह प्रत्यास्थता की सीमा पर है। ए बी क्या है, प्रत्यास्थता की सीमा। प्रत्यास्थता की सीमा का मतलब क्या हुआ, अब वह प्रत्यास्थता की सीमा को पार करने वाला है, तो कुछ दूर तक उसकी स्थिति कैसी होती है कि जब वह प्रत्यास्थता की सीमा में पहुंचता है तो हम थोड़ा सा बल लगाते हैं तो उसमें विकृति ज़्यादा हो जाती है। देखो यहाँ पर कर्व का मतलब है, यहाँ पर आप देख रहे हो कि जितना हम प्रतिबल दे रहे हैं उतने ही इसमें विकृति हो रही है ये। लेकिन इस पोर्शन में आप देखो कि हमने प्रतिबल थोड़ा सा बढ़ाया, यहाँ से यहाँ तक केवल प्रतिबल थोड़ा सा बढ़ रहा है, लेकिन विकृति क्या हो गई, अधिक हो गई।
तो प्रतिबल लगाने से विकृति यदि तेजी से होने लगे, ज़्यादा होने लगे, तो हमको समझ में आ जाता है कि अब वह वस्तु क्या है, प्रत्यास्थता की सीमा को पार करने वाला है। ओके, तो ये प्रत्यास्थता की सीमा का कंडीशन है ए से बी। इसके बाद आप यहाँ पर देखो, ये बी से सी, ये बी से सी, तो यहाँ पर सी, सी स्पेशली एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पॉइंट को कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और इसको बोलते हैं पराभव बिंदु। पराभव बिंदु, इस बिंदु का नाम है स्पेशली पराभव बिंदु, इंग्लिश में बोलते हैं यील्ड पॉइंट। यील्ड पॉइंट बोला जाता है। यील्ड पॉइंट का मतलब होता है कि वह बिंदु जहां पर पहुंचने के बाद, इस बिंदु पर पहुंचने के बाद यदि और ज़्यादा बल लगाया जाए तो वह क्या होता है, त्रोटन कंडीशन में, मतलब ब्रेकिंग स्टेज में पहुंच जाता है। तो सी से डी जहां यहाँ पर आप जो जिग जैग लाइन देख रहे हो वो क्या होता है, त्रोटन। सी डी क्या होता है, त्रोटन, मतलब उसके टूटने की स्थिति होती है। पराभव बिंदु को पार करने के बाद, पराभव बी से सी तक पराभव बिंदु में क्या होता है, हम थोड़ा सा प्रतिबल लगाते हैं तो तेजी से, आपने कभी किसी तार को ऐसा खींच के देखा होगा या खींचते हुए देखा होगा किसी को, तो पहले बहुत ताकत लगाना पड़ता है, धीरे धीरे वो खींचाता है, लेकिन एक टाइम के बाद थोड़ा सा अपन ताकत लगाएं तो बहुत तेजी से फैल जाता है। तो ये वो कंडीशन है जहाँ पर थोड़ा सा प्रतिबल लगाने के बाद उसमें विकृति बहुत हो जाती है। तो सी यील्ड पे पॉइंट आता है, पराभव बिंदु आता है, और पराभव बिंदु के बाद और बल लगाने पर वो ब्रेकिंग स्टेज में पहुंच जाता है, मतलब त्रोटन स्थिति में टूट जाता है, और ज़्यादा बल लगाएं तो तार टूट जाता है। तो ये प्रतिबल विकृति ग्राफ है। इस ग्राफ का इंपॉर्टेंस यही है कि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पॉइंट वाइज पूछता है, आपको ग्राफ दे देगा और बोलेगा दिए गए प्रतिबल विकृति ग्राफ में सी बिंदु को कहते हैं या सी पॉइंट कहलाएगा, तो वहाँ पर आपको ये ग्राफ क्लियर रहेगा तो आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, आप सभी को पता है कि मेरे चैनल में जो भी मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ वहाँ मेरा डबल पर्पस है। एक तो मुझे अपने स्टूडेंट्स को बेसिक स्ट्रांग करना है, उसको उसके स्कूल और बोर्ड एग्जाम के लिए भी तैयार करना है, साथ ही साथ मेरे को अपने सभी स्टूडेंट्स को आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर करना है, क्योंकि आपको मालूम है कि जब तक आप कॉम्पिटिटिव का एग्जाम में सेलेक्ट नहीं होंगे अपना प्रॉपर करियर नहीं बना सकते। खासकर अभी कोविड नाइन्टीन के टाइम में इलेवन ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम जिस तरीके से सभी बोर्ड में हो रही है, वहाँ पर परसेंटेज का कोई रोल नहीं रहा, एग्ज़ाम नहीं हो रहे हैं, इंटरनल असेसमेंट के बेस पर आपके रिजल्ट निकाले जा रहे हैं। तो आप सबको मेरा सजेशन है कि आप अपने नॉलेज को प्रॉपर पोजीशन तक पहुंचाइए, ताकि आप आगे चल के कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सेलेक्ट हो सके, चाहे वो किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए एग्जाम हो, चाहे NEET हो, चाहे IIT-JEE हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो। ओके, नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ते हैं। ये कुछ छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं जिसमें सबसे पहले हम पढ़ते हैं प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव। प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव ये ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें स्टूडेंट बहुत दिक्कत महसूस करते हैं, मुझे मालूम है। प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव इंग्लिश में बोलते हैं इसको इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट।
इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट। इसको ध्यान से समझना, ये दो टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ, कॉन्सेप्ट वाइज बहुत इंपॉर्टेंट है और ज़्यादातर स्टूडेंट मैंने देखा है कि इसको समझ नहीं पाते जब बुक में इसका डेफिनेशन लिखा रहता है। तो प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव, इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट, और एक होता है प्रत्यास्थता थकान। जब इसकी हम परिभाषा पढ़ते हैं तो हमको एक जैसा लगता है, लेकिन एक जैसा नहीं है। प्रत्यास्थता थकान या इसको बोलते हैं प्रत्यास्थता श्रांति, ये दोनों चीज क्या है, इसको बोला जाता है इंग्लिश में इलास्टिक फैटिग। ये दोनों क्या है, इसको हमको बहुत ध्यान से समझना है कि प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव क्या है, प्रत्यास्थता थकान या श्रांति क्या है। मैंने देखा है ज़्यादातर स्टूडेंट जब इसका डेफिनेशन बुक से पढ़ते हैं तो बिल्कुल भी क्लियर नहीं होता कि है क्या, एक एक लाइन का डेफिनेशन है और एक कॉन्सेप्ट आपको इस चैप्टर में समझना बहुत ही जरूरी है। प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव, इसका मतलब क्या होता है, देखो ध्यान से सुनना इसको। जैसे मान लो अपने पास कोई तार है, ये तार है, इस तार को हमने एक दृढ़ आधार से कसा हुआ है और इसमें हम भार लटका के इसके लंबाई में वृद्धि कर रहे हैं। भार लटका के हम इसकी लंबाई में लगातार वृद्धि कर रहे हैं। अब लगातार वृद्धि करने के बाद ये क्या होता है, हम भार को जब इससे हटाते हैं, भार को इस तार से हटाते हैं, तो भार को तार से हटाने पर प्रत्यास्थता के गुण के कारण तार को अपने प्रारंभिक स्थिति में वापस आना चाहिए। तो लेकिन जैसे ही वैज्ञानिकों ने देखा प्रयोग करके कि जैसे हम भार को हटाते हैं तो भार को हटाने के बाद ये जो तार है अपनी प्रारंभिक स्थिति में तुरंत वापस नहीं आता। उसको देखने से लगता है कि कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन थोड़ा देर तक छोड़ दो तो धीरे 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 वो अपने प्रारंभिक स्थिति में वापस आता है। तो इसको बोलते हैं प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव, मतलब प्रत्यास्थता के बाद का प्रभाव। कि प्रत्यास्थता, प्रत्यास्थ पिंड में, वस्तु में भार को हटाने पर वह तुरंत अपने वास्तविक स्थिति में न आकर अपने वास्तविक स्थिति में वापस आने में कुछ समय लेता है, जिसे हम कहते हैं इलास्टिक आफ्टर इफेक्ट या प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव। दोनों का परिभाषा में बहुत डिफरेंस है, लेकिन बुक में पढ़ने से इतने साल का मेरा एक्सपीरियंस है, बच्चों से पूछता बोलता है कि सर समझ नहीं आया वो क्या है, या इसमें उसको परिभाषा डाल देते हैं, इसमें इसको परिभाषा डाल देते हैं। अब देखो प्रत्यास्थता थकान, प्रत्यास्थता थकान का मतलब क्या है, देखो इस तरह से मान लो हमने एक तार में ये भार लटकाया है और ये तार क्या है इस तरह से फैलते जा रहा है। सपोज हम इसके बगल में कोई स्केल लगा के रखे हैं, ये स्केल है जहाँ पर हम इसको मेजरमेंट कर रहे हैं इस तरह से। अब ये देखा गया कि जैसे ये यहाँ पर पहुँचा, मान लो इस रीडिंग पर पहुँचा है, उसके बाद हम प्रयोग करते जा रहे हैं, भार लटका के रखे हैं, तार बढ़ते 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 यहाँ तक पहुँचा। उसके बाद हम बहुत देर तक देख रहे हैं तो तार के लंबाई में वृद्धि हो ही नहीं रही है, वहीं पर आके रुक गया।
तब हमको भ्रम हो जाता है कि शायद अब तार की लंबाई में और परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन ये प्रयोग करके देखा गया कि यदि हम अब इस भार को थोड़ी देर के लिए हटा दें, देखो उसकी लंबाई में वृद्धि होना बंद हो गया था। ध्यान से समझना, ये इतना डेप्थ कॉन्सेप्ट है कि मैं आपको क्या बताऊं, आप उसको बाद में समझोगे, बुक पढ़ना देखो कैसे पता चलेगा। तो जैसे आप क्या करो, उसको हटा दो थोड़ी देर के लिए, और थोड़ी देर के हटाने के बाद फिर उसको लगा, इतने देर के लिए ना हटाओ कि वापस आना शुरू हो जाए, ऐसा नहीं, थोड़ी देर के लिए हटाओ और भार को दोबारा उसमें लटका दो। तो भार को वहाँ पर दोबारा लटका देने पर क्या होता है, इसकी लंबाई में फिर वृद्धि शुरू हो जाता है। मतलब ये फिर पिंड क्या होता है और नीचे आना शुरू हो जाता है। ये इस प्रकार से ऐसे बार बार भार को हटाएं और फिर रखें, भार को हटाएं फिर रखें, तो उसकी लंबाई में और वृद्धि। पहले हमको लगा था कि लंबाई में वृद्धि होनी बंद हो गई, लेकिन जैसे हम भार को हटा के फिर डालें तो उसकी लंबाई में वृद्धि शुरू और हो गई। इसको कहा गया प्रत्यास्थता थकान। थकान क्यों गया बोला गया मालूम? जैसे कोई आदमी, इसको यदि हम ह्यूमन बिहेवियर में आदमी के व्यवहार में अप्लाई करें तो जैसे कोई आदमी कोई काम कर रहा है, चाहे फिजिकल वर्क कर रहा है चाहे मेंटल वर्क कर रहा है, वो काम करते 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 थक गया, या आप पढ़ाई कर रहे हो, आप चार घंटा से लगातार पढ़ाई कर रहे हो, फिर आगे आपको लगता है कि मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, तो आप थोड़ी देर के लिए पढ़ाई बंद करके थोड़ी देर के लिए देखो, पिंड को थोड़ी देर के लिए किया गया है। मैं इस एग्जाम्पल को जब भी बताता हूँ तो स्टूडेंट से कोरिलेट करता हूँ कि ये ह्यूमन बिहेवियर में भी अप्लाई होता है। तो आप थोड़ी देर के लिए पढ़ाई बंद करके थोड़ा इंटरटेनमेंट कर लो और फिर फिर पढ़ने के लिए बैठ जाओ, तो आप उसको दोबारा तेज़ी से समझ सकते हो, रिसीव कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आप परमानेंट पढ़ाई को एक घंटा के लिए प्रत्यास्थता थकान के पोजीशन में है, सर ने बताया था कि पढ़ते पढ़ते थक जाओ तो पढ़ाई को छोड़ दो फॉर ए शॉर्ट टाइम, बहुत कम समय के लिए, इसको लंबे समय के लिए हटा के छोड़ देता तो वापस आ जाएगा। पढ़ाई करते करते थक गए, उसके बाद चार घंटा के लिए छोड़ दिए तो उससे पहले जो तैयारी किया था वो भी गया। तो थोड़ी देर के लिए इस पिंड को हटाने पर फिर पुनः वहाँ पर रखने पर क्या होता है, वह लंबाई में वृद्धि और करता है। इसको क्या बोला गया, थकान क्यों बोला गया मालूम है? वो थक गया है, तार फैलते फैलते थक गया है, तो थोड़ा उसको आराम दो, पिंड को हटाओ और फिर लगाओ। श्रांति माने उसको थोड़ा श्रांति दो, उसको आराम दो। ओके, तो ये क्या हुआ, पिंड को हटाने पर अपने प्रारंभिक स्थिति पर वापस आने में कुछ समय लेता है, जिसे प्रत्यास्थ उत्तर प्रभाव कहते हैं। और प्रत्यास्थता थकान क्या हुआ, तार की लंबाई में पर्याप्त वृद्धि हो जाने के बाद यदि कुछ देर के लिए हम तार को, पिंड को हटा के फिर उस पर लटका दें तो उसके कारण फिर उसके लंबाई में वृद्धि शुरू हो जाती है। इसे हम कहते हैं प्रत्यास्थता थकान। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा, बहुत थ्योरेटिकल लेकिन इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अब मैं आपको एक और महत्वपूर्ण टॉपिक पर डिस्कस करूं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में या बहुत से एग्जाम में अलग-अलग तरीके से पूछा गया है या इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो है स्टील तथा रबर की प्रत्यास्थता। स्टील तथा रबर, स्टील तथा रबर की प्रत्यास्थता।
स्टील तथा रबर की प्रत्यास्थता का मतलब क्या है, हमारे पास स्टील और रबर के बराबर लंबाई के मान लो दो तार हैं और उसको हम पूछें कि दोनों में कौन अधिक प्रत्यास्थ है, तो ज़्यादातर लोग के दिमाग में एक उल्टा कॉन्सेप्ट आ जाता है, मिसकॉन्सेप्शन, कि रबर ज़्यादा प्रत्यास्थ है, क्योंकि उनको लगता है रबर को हम थोड़ा सा बल लगा के तेज़ी से फैला देते हैं और तुरंत अपने प्रारंभिक स्थिति में वो वापस आ जाता है। तो ऐसा लगता है कि रबर ज़्यादा प्रत्यास्थ है, लेकिन ऐसा नहीं है, प्रत्यास्थ स्टील ज़्यादा है। तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये कॉन्सेप्ट काम आएगा, बोर्ड स्कूल एग्जाम में भी आएगा। अब देखो कैसे हम इसको इम्प्रूव करें, तो हमको यहाँ पर फार्मूला पता है, फार्मूला पता है कि y इक्वल टू होता है M G L upon pi R square L, ये होता है यंग प्रत्यास्थता गुणांक का फार्मूला। अब यहाँ पर देखो हमने यहाँ पर क्या क्या किसको किसको कांस्टेंट रखा, उसकी प्रारंभिक लंबाई कांस्टेंट है, दोनों में हमने बराबर द्रव्यमान लगाया और दोनों के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी क्या है, समान है, ठीक है। तो इस कंडीशन में यदि हम इसको किसके लिए लिखें, स्टील के लिए, तो वाई एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये पूरा कांस्टेंट है, तो सीधा सीधा यहाँ पर मैं एक शॉर्टकट फार्मूला निकाल देता हूँ। इसके लिए क्या हो जाएगा, Y S upon Y R, Y S upon Y R मतलब स्टील बटे रबर, तो ये इसके व्युत्क्रमानुपाती है, तो इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये L R upon L S, ये हो जाएगा। ऐसा ज़्यादा आसानी से आप समझ सकते हैं, कॉम्पिटिटिव में समझने का पैटर्न यही है। जितने को मैं रेड कलर से घेरा हूँ वो कांस्टेंट है, तो y क्या है, L के व्युत्क्रमानुपाती है, तो इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। तो Y S upon Y R equal to L R upon L S, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती संबंध है। अब चूंकि हमको पता है कि बराबर बल लगाएं तो एल आर का मान क्या होता है, एल एस से बड़ा होता है। ये कैसे जाने हम कि यदि बराबर बल लगा के स्टील के तार को और रबर के तार को यदि मैं खींचूं, यदि बराबर बल लगा के स्टील के तार और रबर के तार को मैं खींचूं तो आपको मालूम है कि रबर के तार में लंबाई में वृद्धि ज़्यादा होगी। तो रबर के तार में लंबाई की वृद्धि ज़्यादा होगी, तो देखो दाहिने तरफ, जब दाएं तरफ आप देख रहे हो कि एल आर एल एस से बड़ा है, तो देयरफॉर बाएं तरफ का भी अंश बड़ा होगा, माने वाई एस बड़ा होगा किससे, वाई आर से। इस बात से प्रूफ हो जाता है कि स्टील जो है रबर से अधिक प्रत्यास्थ है, क्योंकि इधर का अंश बड़ा है तो इधर का भी अंश बड़ा होगा भिन्न के गुण से, तो एल आर बड़ा है एल एस से, ये इससे बड़ा है, तो वाई एस बड़ा हो जाएगा किससे, वाई आर से। इस बात से प्रूफ हो जाता है कि स्टील जो है रबर से अधिक प्रत्यास्थ है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, जो स्कूल एग्जाम में भी पूछा जाता है और साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। ओके, तो आज के क्लास में मैंने आपको कुछ छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट बचे थे प्रत्यास्थता से, उसको लेकर क्लास लिया। अब हम अगला जो आपको क्लास प्रोवाइड करेंगे वो प्रत्यास्थता के बाद हम द्रवों के गुण पर और द्रव के बाद फिर गैस के गुण पर। ओके, ओके, थैंक।